Hey guys, this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करने वाला हूं no one will save you movie का। ये मूवी आपको मिलेगी Disney हॉटस्टार ऐप पर, जिसका रन टाइम है प्रॉपर 90 मिनट्स और मूवी का जॉनरा है साइंस फिक्शन हॉरर और इस मूवी में कोई भी डायलॉग्स नहीं है, तो अगर आप में से जिन जिन को इंग्लिश नहीं आती don't worry, आप लोग फिर भी इस मूवी को एंजॉय कर सकते हो। कहानी स्टार्ट होती है ब्रायन नाम की एक लड़की से एंड फॉर सम रीजन ये पहले के पांच मिनट में स्टैब्लिश कर दिया जाता है कि ये अपने इस छोटे से शहर में एक डिसलाइक्ड पर्सन है और ये लड़की जो है ब्रायन, ये अभी एक सदमे से गुजर रही है। अब इसकी जिंदगी में एक रात ऐसी आती है जब इसके घर में कुछ लोग घुस आते हैं जो कि होते हैं एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल्स और वहां से शुरू होती है ब्रायन की जिंदगी और मौत का खेल। अब आगे कौन जिएगा, कौन मरेगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा, ये सब जानने के लिए देखो आपको मूवी देखनी पड़ेगी। सबसे मेन चीज, ये मूवी कोई टाइम वेस्ट नहीं करती एक्शन और थ्रिल तक पहुंचने के लिए, जहां पर एक के बाद एक अलग अलग वैरायटी के एलियंस ब्रायन पर हमला करते हैं और उसमें भी ब्रायन को सिर्फ इन एलियन से नहीं बचना होता है, ब्रायन को बचना होता है इन स्पेसशिप से भी, क्योंकि इन स्पेसशिप से निकलती है अलग अलग बीम्स। जैसे कि ब्लू वाली जो बीम है उसका मतलब है कि आप स्पेसशिप के अंदर खींचे चले जाओगे, फिर रेड का मतलब है कि आप एक स्टैचू वाली पोजीशन पे रह जाओगे, तो ऐसा सब। और स्टोरी जो है उसको काफी अच्छे तरीके से और शांति से बैठकर लिखा गया है। ये चीज मैं इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि एलियन इन्वेजन के बावजूद ब्रायन किस सदमे से गुजर रही है वो भी बहुत अच्छे तरीके से दिखाया गया है। अब बात करते हैं उस वाले पार्ट की जिसपे कि मेरे बहुत मिक्स्ड फीलिंग्स हैं और मिक्स्ड रिएक्शंस हैं, और वो है इस मूवी का एंड। इस मूवी का एंड एक तरह से ओपन एंडेड है भी और नहीं भी, फिर एंड में सब ठीक हो भी जाता है और नहीं भी हो जाता है। एलियंस पूरी धरती पर कब्जा कर लेते हैं या शायद नहीं भी, ब्रायन जिंदा है या शायद नहीं। ओवरऑल इस मूवी का एंड जब भी आएगा तो अपने साथ एक डजन सवाल लेकर आएगा और ये जो सारे एक डजन सवाल हैं ये आपको अनसेटलिंग फील करवाएंगे। इन सब के बाद cinematography was really good. Movie का ज्यादातर हिस्सा जो है वो रात में शूट किया गया है और ये मूवी काफी देर तक अंधेरे में चलती है, बट थैंकफुली जितना भी एक्शन इस मूवी में है उसमें काफी अच्छे से लाइटिंग सेटअप हुआ है और इस चीज का साथ दिया है सीजीआई और वीएफएक्स ने। इसके साथ साथ म्यूजिक और साउंड डिजाइन जो है वो भी कमाल है, but what leaves the mark is acting वाला part. Kaitlyn Dever, she did a brilliant job और इनकी जितनी तारीफ करो उतनी कम है, क्योंकि इस बंदी को शुरुआत से मालूम था कि इसके पास कोई डायलॉग नहीं है, तो इस बंदी ने पूरी मूवी में खेला है अपने एक्सप्रेशंस के साथ एंड हर एक्सप्रेशंस सॉलिड। इसके अलावा इस मूवी का रन टाइम वाज परफेक्ट और इस मूवी में कोई भी न्यूड सीन नहीं है, सेक्स सीन्स नहीं है और कोई भी गालियां नहीं है। तो अगर आप लोग प्लान बना रहे हो कि पेरेंट्स के साथ देखनी है ये मूवी, देख सकते हो, नो इश्यूज। और मेरी साइड से इस मूवी को four out of five. Final verdict, ये मूवी मैं आपको रेकमेंड करना चाहूंगा, बट इस मूवी का एंड वो चीज डिसाइड करेगी कि आपका ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा था इस मूवी को लेकर, आप इस मूवी के एंड को किस तरीके से समझना चाहते हो और समझने के बाद आप इस मूवी के एंड को किस तरीके से अपने दिमाग में बिठा पाओगे और बिठा लेने के बाद, समझ जाने के बाद आप इस एंड पर कैसे रिएक्ट करोगे, ये सारी चीजें इस मूवी के एक्सपीरियंस को अच्छा या बुरा बना सकती हैं। बाकी मेरे हिसाब से I really liked it. तो इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल लगा और लॉजिकल लगा तो don't forget like and subscribe. मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना and be awesome and bye bye.